एक लंबा पॉलिटिकल कैरियर आपका, एक दूरदर्शी नेता की तरह 2024 में देश को और देहरादून को और मैं कहूं कि पूरी देवभूमि को क्या कहते हैं, परचम किसके हाथ में होगा, कमल खिलेगा या हाथ के हाथ में डोर होगी?
अगर आप देखेंगे तो पूरे देश में अगर आप देखेंगे तो आज भी जब उन्नीस में भारतीय जनता पार्टी की परचम लहर थी तब भी 64 परसेंट के आसपास मैं अगर सही हूं
हम्म। हम्म। हम्म।
तो विपक्ष को के खाते में वोट गया था।
जी।
सही मायने में देश के अंदर जो माहौल आज है और विशेष करके कांग्रेस राहुल गांधी जी के नेतृत्व में जिस तरह कांग्रेस ने पहली बार सही मायने में विपक्ष की भूमिका निभाई है
हम्म। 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 ऑर्गेनाइज दिखाई दे रही है।
कि सड़क से लेकर सदन तक
हम्म, संसद तक, हम्म।
जो विपक्ष को करना चाहिए वो पहली बार अब दिखाई दे रहा है
हम्म, वो अब हो रहा है, हम्म।
और निडरता के साथ दिखाई दे रहा है
हम्म हम्म ठीक बात है।
कि अडानी के अंबानी के मुद्दे पर जिस तरह प्रखर होकर तीव्रता के साथ हमला कांग्रेस कर रही है।
हम्म। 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 हम्म।
कांग्रेस कई बार विपक्ष में रही है, 77 में रही है, जनता दल के समय में रही है,
जी। हम्म। समय बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन कांग्रेस ने कभी भी इस तीव्रता के साथ,
हम्म। हम्म।
बड़े दिल के साथ, ऊंचे मनोबल के साथ
हम्म। हम्म।
विपक्ष की भूमिका नहीं निभाई।
हम्म, ठीक है।
लेकिन ये पहली बार कांग्रेस एग्रेसिव आक्रामक रूप में दिखाई दे रही है और हमेशा जीतता हुआ है जो आक्रामक होता है।
हम्म।